Hello guys, welcome to my channel Agra metro blog blog number सत्रह में आप सभी का स्वागत है। तो आप लोग सभी कैसे हो? आई होप बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Aarush Guatam, मैं हूं आपके अपने आगरा से। चलिए गाइस ब्लॉग शुरू करते हैं।
तो गाइस मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ एक फ्रेश न्यू ब्लॉग और आज आगरा मेट्रो के बारे में सारी कुछ डिटेल्स में बात करने वाले हैं। और आज मैं आपको पीएसी ग्राउंड और कास्टिंग यार्ड भी लेके जाऊंगा। और अभी मैं खड़ा हुआ हूँ पुरानी मंडी की साइड और जहाँ पे ये आगरा मेट्रो की वॉल बनाने का कार्य किया जा रहा है और काम बहुत तेज़ गति के साथ किया जा रहा है। अब थोड़े से टचअप देने इसमें बाकी हैं और उसके साथ ये दीवार कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ से और इस बैरिकेडिंग को हटाने का कार्य जल्द ही शुरू किया जाएगा।
लीजा जी ने।
और गाइस बैरिकेडिंग से याद आया और हमारी सेम इंडिया बिल्ड बेल्ट ने भी बैरिकेडिंग हटाने का कार्य शुरू कर दिया है और जैसे आप सभी देख सकते हैं। और गाइस मैं अभी आपको लेकर के आ चुका हूँ फतेहाबाद रोड और जो कि हमारे गेटवे होटल के सामने पाइलिंग का कार्य शुरू है और पाइलिंग का कार्य अब लगभग लगभग अपने अंतिम चरण में चल रहा है और पंद्रह जून तक ये कार्य कंप्लीट कर लिया जाएगा। और गाइस आप सभी देख सकते हैं कि अब हमारे पिलर की कैपिंग का कार्य बहुत तेज गति के साथ सेम इंडिया बिल्डवेल फतेहाबाद रोड पर कार्य कर रही है। और देखते हैं कि कितने पिलर की कैपिंग अभी तक सेम इंडिया बिल्डवेल तैयार कर चुका है और कितने पिलर बन करके तैयार हो चुके हैं। तो अभी मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ अपने पहले Metro station यानी कि फतेहाबाद रोड Metro station और यहाँ पे भी पहला पिलर के लिए कास्टिंग का कार्य किया जा रहा है और जल्द ही यहाँ पर पहले पिलर को कास्ट किया जाएगा। और यहाँ पर साइड पाइलिंग का कार्य किया जा रहा है और जो आपको ये ग्रीन वाली ग्रीन वाली पाइलिंग रिंग आपको दिख ही रही है और इस पाइलिंग रिंग का कार्य बहुत तेज गति के साथ साइड पाइल के लिए किया जा रहा है। और गाइस सेम इंडिया बिल्डवेल का अब फोकस साइड पाइल पर है, जो कि हमारे मेन पिलर जो कि बीच में ट्रैक के लिए और स्टेशन के लिए पिलर का पाइलिंग किया जाना था वो लगभग अपने अंतिम चरण में चल रहा है और अब सिर्फ साइड पाइल बचे हैं। और हमारी आगरा मेट्रो को डिपो तक ले जाने के लिए भी अब पाइलिंग का कार्य भी शुरू हो चुका है और जल्द से ही यही काम भी जल्द पूरा कर लिया जाएगा सेम इंडिया बिल्डवेल के तरफ से। और गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था वो अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर डक्ट के लिए के अधिकारियों ने यहाँ पे सर्वे किया था जो कि डक्ट के ऊपर साइड पिलर बनाए जाने थे और यहाँ पर भी कार्य शुरू कर दिया गया है और हमारी आगरा स्मार्ट सिटी ने भी इस चीज़ के लिए गाइडेंस दे दी है। और आप सभी देख सकते हैं कि चरणबद्ध तरीके से यहाँ पर पिलर की कैपिंग की जा चुकी है। और मैं आपको बता दूँ एक सौ इकहत्तर पिलर में से पचास पिलर की पाइलिंग कैपिंग कर दी गई है, उसमें से बाईस पिलर की कास्टिंग भी कर दी गई है इंक्लूडिंग साइड पिलर जो कि हमारी पहले Metro station यानी कि ताज ईस्ट गेट की पहले साइड पिलर की भी कास्टिंग की जा चुकी है और वो आपको इस वीडियो के लास्ट में देखने को मिलेगा, तो वीडियो में बने रहें गाइस। और गाइस मैं आप सभी से बोलना चाहता हूँ, जो लोग मेरे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें और लाइक भी करें वीडियो, और कमेंट्स करना ना भूलें। और जब आप कमेंट्स करते हो तो एक ह्यूमन टू ह्यूमन कनेक्शन बन जाता है और आपके कमेंट्स मुझे मोटिवेट करते हैं। तो प्लीज़ गाइस ज़्यादा से ज़्यादा इनबॉक्स में कमेंट कीजिए और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कीजिए। और गाइस जिन लोगों ने मेरा अभी तक इंस्टाग्राम पर लोगों ने मुझे फॉलो नहीं किया है तो आप लोग मुझे मेरे इंस्टा आईडी पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको अगर आगरा मेट्रो से रिलेटेड कोई भी बात करनी है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आकर के मुझसे बात कर सकते हैं। अभी हम आ चुके हैं गोपाल स्वीट्स, और गोपाल स्वीट्स के पास आप सभी देख सकते हैं कि काफ़ी सारे पिलर की पाइलिंग कैपिंग भी की जा चुकी है और काफ़ी सारे पिलर्स को कास्ट भी किया जा रहा है। और आप सभी देख सकते हैं कि इस वीडियो को देख कर के आप डेफिनेटली खुश होने वाले हो, जो कि कोरोना काल चल रहा है, बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर निगेटिविटी आ चुकी है। तो इस आप आगरा मेट्रो के काम से एक पॉजिटिविटी ले सकते हो कि आगरा मेट्रो जो कि सेम इंडिया बिल्ड और लीजा इंजीनियर्स ने यूपीएमआरसी को थैंक्स बोल सकते हैं। और गाइस मैं आप सभी को यूपीएमआरसी के साथ ही जो इस प्रोजेक्ट में लेबर और इंजीनियर्स कार्य कर रहे हैं, जो कि बाहर जो टेम्परेचर रहता है 42 40 के आसपास, इस चिलचिलाती धूप में कार्य करना अपने आप में एक चुनौती है। और इन सभी के लिए आप एक बड़ा बिग थम्स अप इस वीडियो को दे सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारे सेकंड Metro station जो कि बसई Metro station है, इसके पहले पिलर की कास्टिंग की जा चुकी है और आने वाले समय में इसके बाकी पिलरों की, की भी कास्टिंग की जाएगी। इस आपने अगर मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा तो क्रिस्टल सरोवर की साइड, यहाँ पे साइड पाइलिंग का कार्य किया जा रहा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वो वीडियो आप जा कर के देख सकते हैं। और मैं आप सभी को बता दूं, क्रिस्टल सरोवर की साइड जो कि साइड पाइल किए जाने थे उस कार्य को कंप्लीट कर लिया गया है। और अब जो हमारी मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ आगरा मेट्रो डिपो, और आप इस जगह को और आगरा मेट्रो के डिपो के एरिया में आपको लेबर नज़र नहीं आएगी, तो थोड़ा आप इसको लेकर के थोड़ा चिंतित हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। बट आप परेशान ना होइए। मैं आप सभी को बता दूं, जिस टाइम पे मैं ये वीडियो शूट कर रहा था उस टाइम पर लंच टाइम था और अब लेबर्स अपने लंच के लिए गई हुई थी, तो आप इस चीज़ को ज़्यादा माइंड मत कीजिएगा। और मैं गाइस आपको इस लाल गिट्टी के पीछे ले जाना चाहता हूँ, जहाँ पे हमारे पिलर बनाए गए हैं और वहाँ पे हमारे जो कि रेडीमेड पिलर्स आने हैं और उन पिलर को इन पिलर के ऊपर इंस्टॉल किया जाएगा, फिर उसके ऊपर छत डाली जाएगी जिसके नीचे हमारे आगरा मेट्रो के रेक्स की मेंटेनेंस की जाएगी और रात में वहाँ पर उनकी सर्विसिंग की जाएगी। तो इसके लिए आपको जल्द ही लीजा इंजीनियर्स की तरफ से छत डालने का कार्य भी आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। और आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पिलर्स हैं वो रेडी हैं और जल्द ही इंजीनियर्स को छत के लिए और पिलर के लिए बाहर से सामान आना है तो उसके लिए थोड़ा सा समय लग सकता है, तो इसके लिए थोड़ा सा आप वेट कर सकते हैं। और गाइस मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ होटल ट्राइडेंट। ट्राइडेंट के सामने आप सभी देख सकते हैं कि आपने अगर Kanpur metro को फॉलो किया हो, अगर वहाँ के अपने वीडियोस देखी हो, तो वहाँ पे जो कि डिवाइडर स्टाइल्स हैं बहुत टाइम बाद लगाए गए थे और यहाँ पे बैरिकेडिंग हटा करके यहाँ पर डिवाइडेड टाइल्स लगा दिए गए हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है सेम इंडिया बिल्डवेल और यूपीएमआरसी को। और गाइस मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि ट्राइडेंट से लेकर के हमारी ताज ईस्ट गेट जो कि पहला Metro station है वहाँ तक पिलर बनाने का कार्य कंप्लीट कर दिया गया है। और आप सभी देख सकते हैं कि इसमें आपको सिर्फ पिलर नज़र आएंगे। और मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ इन आठ पिलर में से पहला पिलर कौन सा हो जिसके ऊपर पहला पियर कैप रखा जाएगा, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और मुझे बता सकते हैं। और गाइस मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं कि आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलने वाली है। सामने हमारा ट्राइडेंट होटल और यहाँ से ये हमारा ट्रैक जाता है पहले Metro station यानी कि ताज ईस्ट गेट की ओर। और, यहाँ पे बैरिकेडिंग का कार्य हटाने का कार्य जो कि सेम इंडिया बिल्डवेल की तरफ से था वो किया जा चुका है शुरू। और यहाँ से हमारे कास्टिंग यार्ड से काफ़ी सारे जो कि डिवाइडेड टाइल्स हैं वो आ रहे हैं और उसी तरीके से यहाँ पे उनको इंस्टॉल किया जा रहा है। और इस चीज़ को आप देख करके बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हैं। और गाइस मैं आप सभी को बता दूं कि हमारी आगरा मेट्रो जब फतेहाबाद रोड पर चलेगी तो वो अपने आप में एक आकर्षण का केंद्र होगा। साथ में आगरा स्मार्ट सिटी भी कार्य कर रही है, तो आने वाले दिनों में जब हमारी आगरा मेट्रो बनकर के तैयार हो जाएगी और जो कि हमारी आगरा स्मार्ट सिटी भी फतेहाबाद रोड पर कार्य कर रही है, तो अपने आप में एक बहुत ही भव्य रोड बनने वाली है और बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इस रोड के लिए आने वाली है। और आने वाले समय में यहाँ पे काफ़ी सारे होटल्स आने वाले हैं। तो अभी मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ अपने पहले Metro station यानी कि ताज ईस्ट गेट। और आपने अगर पिछला वीडियो नहीं देखा हो तो इसमें ज़्यादा बदलाव तो नहीं आए हैं, बट यहाँ पे सेम इंडिया बिल्डवेल अपने इंजीनियर और अपने लेबरों के साथ कार्य कर रही है, जो कि यहाँ पे दिन रात कार्य किया जा रहा है। तो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ जो कि हमारे छः पिलर, जो कि छः पिलर के ऊपर पहला Metro station बनाया जाना है, उसके बीम के लिए कार्य किया जा रहा है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में, मतलब कि इस महीने के लास्ट में या फिर अगले महीने जो कि आने वाला महीना है उसमें इस बीम का कार्य कंप्लीट कर लिया जाए। और गाइस आप सभी देख सकते हैं साइड पाइल बन करके तैयार हो चुका है और इस चीज़ को आप देख करके बहुत ज़्यादा खुश हो सकते हैं। और जल्द ही यहाँ पे डबल टी गार्डर के लिए भी कास्टिंग यार्ड में कार्य शुरू होने वाला है और जब इसकी छत पड़ जाएगी तो लगभग हमारा ग्राउंड वर्क कंप्लीट हो जाएगा। तो सेम इंडिया बिल्डवेल ने बहुत चमत्कारी काम किया है फतेहाबाद रोड के ऊपर, जो कि सात महीने के इतने शॉर्ट टाइम में इतना कार्य करना अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती थी और इस चुनौती को हमारी सेम इंडिया बिल्डवेल ने स्वीकार करके सेम इंडिया बिल्डवेल को प्रायोरिटी सेक्शन जो कि फतेहाबाद रोड से लेकर के जामा मस्जिद तक है और उसमें से साढ़े तीन किलोमीटर का सेक्शन है, जिसके अंदर तीन Metro station बनाए जाने हैं और इस पर सेम इंडिया बिल्डवेल ने 25 परसेंट काम कंप्लीट कर लिया है, जो कि सिविल वर्क है और आने वाले दिनों में सेम इंडिया बिल्डवेल इसी स्पीड को मेंटेन करना चाहेगी। और अभी मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ आगरा कास्टिंग यार्ड और कास्टिंग यार्ड के अंदर हमारे पियर कैप, यू गर्डर और डबल टी गर्डर और साइड टाइल्स बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर बनाई जानी है और इसके लिए काम प्रगति पर है। और आप सभी देख सकते हैं कि जो कि हमारे पियर कैप्स हैं वो काफ़ी सारे बन कर के तैयार हो गए हैं और आने वाले दिनों में इन पियर कैप्स को हमारे फतेहाबाद रोड पर पिलर के ऊपर रखा जाना है और इस काम को जल्द ही शुरू किया जाएगा सेवन डे बिल्डेबल के थ्रू। और आप सभी देख सकते हैं कि जो हमारी क्रेन के दूसरी वाली साइड है, जो उधर क्रेन है, उसी साइड पर हमारा यू गर्डर की बेड यानी कि उसकी शटरिंग है और वहीं पे उसकी अभी सरिये का कार्य स्टार्ट कर दिया है, जाल बांधने का कार्य स्टार्ट कर दिया है और आने वाले दिनों में जल्द ही हमें दो यू गर्डर की कास्टिंग होती दिखाई देगी और हो सकता है कि कुछ चेंज हो और कुछ बदलाव करके फिर उसका कास्टिंग की जाए। बट मैं आपको बता दूं, जून के महीने में दो यू गर्डर की कास्टिंग हो जाएगी, तो हम सभी के लिए ये बहुत अच्छी बात।
तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।